नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से ADDA MCQ GK में। दोस्तों आज हम चर्चा करने वाले हैं जो दोस्तों आपके 29 जून को, कब? 29 जून को लैब असिस्टेंट science से फर्स्ट पेपर जो हुआ था उसकी दोस्तों आज हम विस्तार के साथ पेपर का एनालिसिस करेंगे, पूरी दोस्तों विस्तार के साथ इन प्रश्नों की चर्चा करेंगे। ये पेपर दोस्तों आपके सामान्य ज्ञान का पेपर था, यानी कि ये पेपर आगे होने वाली सभी प्रकार की परीक्षाओं में दोस्तों आपके महत्वपूर्ण साबित हो सकता है, क्योंकि दोस्तों इस प्रश्न में आपके 25 करंट अफेयर के प्रश्न पूछे गए थे और 75 प्रश्न थे दोस्तों जो थे आपके सामान्य ज्ञान के प्रश्न, यानी कुल इसमें प्रश्नों की संख्या थी 100। तो ये दोस्तों पेपर आपके सभी प्रकार की परीक्षाओं में महत्वपूर्ण साबित होगा। और दोस्तों जिन्होंने भी science से यानी 29 जून को Lab assistant science से पेपर दिया था, जिनका फर्स्ट पेपर था, उनके लिए भी ये दोस्तों ये महत्वपूर्ण साबित होगा। और जो भी आगे राजस्थान की आगे होने वाली परीक्षाएँ देने वाले हैं उनके लिए भी दोस्तों ये पेपर महत्वपूर्ण साबित होगा। और दोस्तों परीक्षा में सफलता के लिए पुराने पेपरों का दोस्तों सॉल्यूशन बेहद ही आवश्यक है। परीक्षा में सफलता के लिए निरंतर प्रयास की भी दोस्तों बेहद ही आवश्यकता है। एग्जाम के समय केवल प्रयास करने से कुछ नहीं होता दोस्तों, परीक्षा में सफलता के लिए आगे प्रयास आवश्यक है, निरंतर प्रयास की दोस्तों आवश्यकता है। और दोस्तों जब भी वैकेंसी आती है तो हम उसी समय पढ़ना चालू करते हैं, लेकिन इससे दोस्तों सफलता के नहीं मिलती है और परीक्षा में सफलता के लिए निरंतर प्रयास की दोस्तों आवश्यकता होती है। तो आप पुराने पेपरों को सॉल्व कीजिए और निरंतर प्रयास करते रहिए, वैकेंसी का इंतजार मत कीजिए, एक एक दिन दोस्तों सफलता जरूर मिलेगी। तो शुरू करने से पहले अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया ADDA MCQ GK को, तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, पास में स्थित बेल आइकन को दबाएं ताकि समय समय पर दोस्तों आपको नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो बिना देरी के शुरू करते हैं दोस्तों पहले प्रश्न के साथ। तो दोस्तों इसमें आपके 25 करंट अफेयर के प्रश्न थे, तो पहले हमारे करंट अफेयर के प्रश्न हैं, इसमें 25 करंट अफेयर की चर्चा करने वाले हैं। तो दोस्तों आपके पहला प्रश्न था करंट अफेयर का कि वार्षिक कला प्रदर्शनी का आयोजन फरवरी 2022 में राजस्थान ललित कला अकादमी कॉम्प्लेक्स झालाना में किया गया, ये कौन सा था? तो ये था दोस्तों आपके बासठवां। कौन सा था दोस्तों? बासठवां वार्षिक कला प्रदर्शन। तो सी ऑप्शन, सी ऑप्शन था इस प्रश्न का सही उत्तर। अब अगला प्रश्न है दोस्तों आपके दूसरा प्रश्न कि I S F R 2021 के अनुसार राजस्थान के किस जिले में सर्वाधिक वन आवरण है? तो दोस्तों हाल ही में हुई रिपोर्ट जो 2021 में दोस्त 2021 की रिपोर्ट है, यानी वन सर्वेक्षण रिपोर्ट, इसके अनुसार राजस्थान के किस जिले में है सर्वाधिक वन? तो ये दोस्तों उदयपुर जिले में। किस जिले में दोस्तों? उदयपुर जिले में। इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, ध्यान रखिएगा।
और दोस्तों सर्वाधिक प्रतिशत वन भी आपके उदयपुर जिले में। और अगर पूछ ले कि राजस्थान में न्यूनतम वन, न्यूनतम वन किस जिले में, तो ये दोस्तों चूरू जिले में, ध्यान रखिएगा। सर्वाधिक वन तो हो गया आपके उदयपुर जिले में और न्यूनतम वन हो गए दोस्तों आपके चूरू जिले में। अगला है दोस्तों आपके तीसरा प्रश्न कि गोडवार पर्यटन सर्किट के स्थलों को कवर करेगा, यानी इन जिलों में से आपके गोडवार पर्यटन सर्किट है ये किन किन जिलों को आपके कवर करने वाला है। तो ये दोस्तों आपके जालोर, पाली, सिरोही और बाड़मेर, यानी इन सभी जिलों को दोस्तों कवर करेगा आपके गोडवार पर्यटन सर्किट। तो डी ऑप्शन था इस प्रश्न का सही उत्तर। अब अगला है दोस्तों आपके सातवां सॉरी चौथा प्रश्न की अठारहवीं राष्ट्रीय स्काउट एवं गाइड जम्बूरी की मेजबानी राजस्थान के किस जिले द्वारा की जाएगी? तो ये की जाएगी दोस्तों आपके राजस्थान के पाली जिले द्वारा। किस जिले द्वारा? पाली जिले द्वारा। ऑप्शन सी है इस प्रश्न का सही उत्तर। अगला है दोस्तों कि जनवरी 2022 में त्रिदिवसीय योग महोत्सव की मेजबानी की थी। तो दोस्तों जनवरी 2022 में त्रिदिवसीय योग महोत्सव की मेजबानी किस जिले द्वारा की गई थी? ये की गई थी दोस्तों आपके राजसमंद जिले द्वारा। किस जिले द्वारा? राजसमंद जिले द्वारा। बी ऑप्शन इस प्रश्न का सही उत्तर है। अगला है दोस्तों कि 2022 में, फरवरी 2022 में आरपीएससी के अध्यक्ष पद पर किसे नियुक्त किया गया? तो ये दोस्तों किया गया संजय कुमार श्रोत्रिय को। किसे नियुक्त किया गया? संजय कुमार श्रोत्रिय को। डी ऑप्शन इस प्रश्न का सही उत्तर था। अगला है दोस्तों आपके सातवां प्रश्न की केंद्रीय नवीन एवं नवीनीकरण ऊर्जा मंत्रालय की ताजा रिपोर्ट के अनुसार कौन सा राज्य 10 गीगावाट क्षमता के साथ सोलर हब के रूप में शीर्ष स्थान पर है? तो इनमें से दोस्तों कौन सा राज्य है? ये राज्य है दोस्तों हमारा राज्य राजस्थान। तो ए ऑप्शन इस प्रश्न का सही उत्तर था। अब अगला है दोस्तों आठवां प्रश्न की आपके राजस्थान इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल 2022 की मेजबानी की गई। तो दोस्तों राजस्थान इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल 2022 की मेजबानी किस जिले द्वारा की गई? तो ये दोस्तों हमारी राजधानी जयपुर द्वारा की गई। तो ए ऑप्शन इस प्रश्न का सही उत्तर था। अब अगला है दोस्तों आपके नौवां प्रश्न की राजस्थान सरकार ने खाली जगह वनस्पति में उद्यान स्थापित करने की घोषणा की है। तो दोस्तों राजस्थान सरकार ने किन जिलों में आपके वनस्पति उद्यान स्थापित करने की घोषणा की है? तो ये दोस्तों दो जिलों में आपके जोधपुर और कोटा, इनमें से आपके दो जिलों में जोधपुर और कोटा में दोस्तों आपके वनस्पति उद्यान स्थापित करने की घोषणा की गई है राजस्थान सरकार द्वारा। तो आपके दो व तीन बी ऑप्शन इस प्रश्न का सही उत्तर था, बी ऑप्शन था इसका सही उत्तर। अब अगला है दोस्तों आपके दसवां प्रश्न कि इंडिया बेस्ट अवार्ड 2021 के तहत निम्नलिखित में से किस राज्य को बेस्ट वेडिंग डेस्टिनेशन घोषित किया गया? तो ये किया गया दोस्तों राजस्थान राज्य को। किस राज्य को दोस्तों? राजस्थान राज्य को बेस्ट वेडिंग डेस्टिनेशन अवार्ड से दोस्तों नवाजा गया। तो डी ऑप्शन था इस प्रश्न का आपके सही उत्तर।
अब अगला है दोस्तों आपके ग्यारह परसेंट की हिमताराम भांभू जो पद्म पुरस्कार प्राप्त कर चुके हैं, इनका संबंध किस क्षेत्र से या ये किस क्षेत्र में कार्य कर रहे हैं? तो ये दोस्तों कार्य कर रहे हैं आपके पर्यावरण क्षेत्र से। किस क्षेत्र में दोस्तों? पर्यावरण क्षेत्र में। तो डी ऑप्शन था आपके इस प्रश्न का सही उत्तर। अगला दोस्तों था बारह प्रश्न की किस जिले को excellence in government process reengineering for digital transformation श्रेणी के अंतर्गत चौबीसवां राष्ट्रीय गवर्नेंस पुरस्कार मिला? तो ये मिला दोस्तों आपके नागौर जिले को। किस जिले को मिला दोस्तों? नागौर जिले को। सी ऑप्शन था इस प्रश्न का आपके सही उत्तर। अगला है दोस्तों आपके तेरह परसेंट की पर्यटन संबंधित गतिविधियों के संदर्भ में सांचू माता मंदिर सुर्खियों में था, तो सांचू पोस्ट स्थित है। तो दोस्तों आपके सांचू पोस्ट किस जिले में स्थित है? ये है दोस्तों आपके बीकानेर जिले में। ए ऑप्शन राइट था इस प्रश्न का सही उत्तर। अगला है दोस्तों आपके चौदह परसेंट की पचासवीं सीनियर पुरुष राष्ट्रीय हैंडबॉल प्रतियोगिता 2022 की मेजबानी की थी। तो दोस्तों पचासवीं आपके सीनियर पुरुष राष्ट्रीय हैंडबॉल प्रतियोगिता की मेजबानी किस जिले के द्वारा की गई? तो ये दोस्तों की गई जयपुर द्वारा। किसके द्वारा? जयपुर द्वारा। तो डी ऑप्शन था आपके इसका राइट आंसर। अगला है दोस्तों आपके पंद्रह परसेंट की फरवरी 2022 में छात्रों को पुलिस तंत्र की कार्यप्रणाली से परिचित करवाने के लिए मेरी पुलिस मेरी दोस्त अभियान चलाया गया। तो दोस्तों ये किस जिले द्वारा चलाया गया? ये चलाया गया दोस्तों आपके डूंगरपुर जिले द्वारा। किस जिले द्वारा? डूंगरपुर जिले द्वारा। तो डी ऑप्शन या फिर डी ऑप्शन कह सकते हैं दोस्तों, डी ऑप्शन था इस प्रश्न का राइट आंसर। अगला है दोस्तों आपके सोलह परसेंट कि फरवरी 2022 में न्यायाधीश मुनीश्वरनाथ भंडारी को किस हाईकोर्ट का मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया गया? खाली जगह दे रही है यहाँ पे, खाली जगह यानी किस न्यायाधीश का मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया गया? तो इन्हें क्या गया दोस्तों? मद्रास न्यायाधीश, सॉरी मद्रास हाईकोर्ट का मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया गया मुनीश्वरनाथ भंडारी को। तो बी ऑप्शन आपके इसका सही उत्तर था। अब अगला है दोस्तों आपके सत्रह परसेंट के कृष्णा नागर ने स्पेनिश पैरा टूर्नामेंट में 2022 में स्वर्ण पदक जीता, या फिर कृष्णा नागर का संबंध किस खेल से है? तो इनका संबंध है दोस्तों आपके पैरा बैडमिंटन से, या बैडमिंटन यहाँ पे दे रखा है आपके। तो बी ऑप्शन आपके इस प्रश्न का सही उत्तर था। अब अगला प्रश्न है दोस्तों कि बजट घोषणा 2022 के अनुसार राजस्थान के किन जिलों में फाइटोसैनिटरी लैब्स की स्थापना की जाएगी? तो ये दोस्तों आपके राजस्थान के किस जिलों में की जाएगी? तो ये दोस्तों राजस्थान के आपके इन जिलों में कोटा और जोधपुर में। किस जिलों में दोस्तों? कोटा और जोधपुर में आपके फाइटो सैनिटरी लैब्स की घोषणा की जाएगी, सॉरी स्थापना की जाएगी आपके बजट घोषणा 2022 के अनुसार। तो डी ऑप्शन आपके इसका सही उत्तर था। अब अगला है दोस्तों आपके उन्नीस सौ परसेंट की राजस्थान के किस जिले में एमएसएमई तकनीक पार्क स्थापित किया जाएगा? तो ये दोस्तों आपके राजस्थान के दौसा जिले में। किस जिले में दोस्तों? दौसा जिले में एमएसएमई तकनीक पार्क स्थापित किया जाएगा। तो सी ऑप्शन था इसका राइट आंसर। अगला है दोस्तों आपके बीस प्रश्न की गौरी माहेश्वरी को 2022 में प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार से सम्मानित किया गया। तो गौरी माहेश्वरी किस जिले से? तो दोस्तों गौरी माहेश्वरी है आपके अजमेर जिले से। किस जिले से दोस्तों? अजमेर जिले से। तो ए ऑप्शन आपके इस प्रश्न का राइट आंसर था, जिन्हें प्रधानमंत्री द्वारा प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार से दोस्तों सम्मानित किया गया।
अब अगला प्रश्न है दोस्तों आपके इक्कीसवां प्रश्न की उत्तरलाई सिविल एयरपोर्ट स्थित है। तो उत्तरलाई सिविल एयरपोर्ट दोस्तों आपके बाड़मेर जिले में, कहाँ पर दोस्तों? बाड़मेर जिले में। डी ऑप्शन इसका राइट आंसर था। अगला है दोस्तों आपके कॉन्स्टिट्यूशन क्लब, कौन सा? Constitution club of Rajasthan project का शिलान्यास राजस्थान के मुख्यमंत्री द्वारा कहाँ किया गया? तो दोस्तों ये किया गया आपके जयपुर जिले में। कहाँ पर दोस्तों? जयपुर जिले में। इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, ध्यान रखिएगा। तो सी ऑप्शन था इस प्रश्न का आपके राइट आंसर। अब अगला है दोस्तों आपके कौन सा तेईसवां प्रश्न कि हाल ही में सोने के भंडारों की संभावना के लिए देवतलाई गांव खबरों में था, ये, ये स्थान स्थित है। तो ये देवतलाई दोस्तों जो स्थान है आपके ये किस जिले में स्थित है? तो भीलवाड़ा में। कहाँ पर है दोस्तों? भीलवाड़ा में। ध्यान रखिएगा भीलवाड़ा है इस प्रश्न का सही उत्तर। तो बी ऑप्शन था आपके इस रा, रा, राइट आंसर। अगला है दोस्तों कि किसने राज्य किसान साथी पोर्टल के ई गवर्नेंस राजस्थान पुरस्कार 2022 प्राप्त किया? तो ये प्राप्त किया दोस्तों आपके डॉक्टर ओम प्रकाश द्वारा। किसने प्राप्त किया दोस्तों? ओम प्रकाश ने। ए ऑप्शन था इस प्रश्न का आपके राइट आंसर। अगला पच्चीसवां प्रश्न है दोस्तों कि राजस्थान के किस जिले में विश्व का तीसरा सबसे बड़ा स्टेडियम बनाया जाएगा? तो दोस्तों ये बनाया जाएगा आपके जयपुर जिले में। किस जिले में दोस्तों? जयपुर जिले में। और ये होगा दोस्तों आपके विश्व का तीसरा स्टेडियम। अब थोड़ी सी जानकारी और देखें दोस्तों, तो आपके जो पहला विश्व का सबसे बड़ा स्टेडियम है ये भी दोस्तों आपके भारत में। कहाँ पर है दोस्तों? भारत में। ये है दोस्तों आपके कौन सा stadium? Narendra Modi stadium, Narendra Modi stadium. और ये आपके अहमदाबाद में। कहाँ पर है दोस्तों? अहमदाबाद में। और दूसरे सबसे बड़े स्टेडियम की बात करें तो दूसरा सबसे बड़ा स्टेडियम आपके मेलबर्न। कहाँ पर है दोस्तों? मेलबर्न ऑस्ट्रेलिया में। मेलबर्न दोस्तों कहाँ पर है? ऑस्ट्रेलिया में। ये आपके दूसरा सबसे बड़ा स्टेडियम। और दोस्तों ये आपके जो तीसरा सबसे बड़ा स्टेडियम है ये बनेगा आपके जयपुर में। विश्व का तीसरा सबसे बड़ा स्टेडियम कहाँ पर बनेगा? जयपुर में। तो सी ऑप्शन इस प्रश्न का सही उत्तर था। अब अगला है दोस्तों आपके छब्बीसवां प्रश्न कि निम्नलिखित में से कौन सा एक पादप उत्पादक नहीं है? तो इनमें से दोस्तों जो आपके आइजिंग ग्लांस, आइजिंग ग्लांस जो है दोस्तों ये पादप उत्पादक नहीं है, बाकी चिकोरी, ब्रोकली और कपूर ये सभी आपके पादप उत्पादक है। तो डी ऑप्शन था इस प्रश्न का सही उत्तर। अब अगला दोस्तों सत्ताईसवां प्रश्न है आपके कि मोबाइल फोन की बैटरी में निम्नलिखित में से कौन सी धातु का प्रयोग प्रमुखतः किया जाता है? आसान सा प्रश्न दोस्तों, तो लिथियम बैटरी। कौन सी? लिथियम बैटरी। तो ए ऑप्शन था आपके इस प्रश्न का सही उत्तर। अगला दोस्तों आपके अट्ठाईसवां प्रश्न की औद्योगिक क्रांति निम्नलिखित में से किस देश में सर्वप्रथम प्रारंभ हुई? तो दोस्तों औद्योगिक क्रांति सर्वप्रथम ग्रेट ब्रिटेन से प्रारंभ हुई। तो ए ऑप्शन इस प्रश्न का सही उत्तर था। अगला दोस्तों आपके उनतीसवां प्रश्न की missile Novator K S one seven two खाली जगह है। तो missile Novator K S one seven two क्या है दोस्तों? तो ये आपके हवा से, कौन सी दोस्तों? हवा से हवा में मार करने वाली मिसाइल। तो बी ऑप्शन था इसका राइट आंसर। अब अगला है दोस्तों आपके प्रश्न तीसरा प्रश्न की उबर कप के खिलाड़ियों को सम्मानित किया जाता है, यानी उबर कप का संबंध किस खेल से है? तो उबर कप का संबंध है दोस्तों आपके बैडमिंटन से। किससे है दोस्तों? बैडमिंटन से। बी ऑप्शन इसका राइट आंसर है। अगला था दोस्तों आपके इकतीसवां प्रश्न की निम्नांकित में से पेरिस शांति सम्मेलन 1919 में उपस्थित नहीं था। तो इनमें से दोस्तों आपके फ्रेडरिक इबर्ट, कौन? फ्रेडरिक इबर्ट दोस्तों उपस्थित नहीं थे इसमें से। तो डी ऑप्शन इसका राइट आंसर है। अगला बत्तीसवां है दोस्तों आपके संयुक्त राष्ट्र के चार्टर पर किस सम्मेलन में हस्ताक्षर किए गए? तो संयुक्त राष्ट्र के चार्टर पर दोस्तों आपके सैन फ्रांसिस्को में हस्ताक्षर किए गए। किस सम्मेलन में दोस्तों? सैन फ्रांसिस्को में हस्ताक्षर किए गए। तो डी ऑप्शन था इस प्रश्न का सही उत्तर। बत्तीसवां जो प्रश्न है दोस्तों आपके इस प्रश्न का सही उत्तर कौन सा था? D option. अगला प्रश्न है दोस्तों आपके तैतीसवां प्रश्न कि किस सिख गुरु के द्वारा गुरुमुखी लिपि शुरू की गई? तो ये की गई दोस्तों आपकी गुरु अनंग देव द्वारा। किसके द्वारा? गुरु अनंग देव द्वारा। ए ऑप्शन इसका सही उत्तर था। अगला है दोस्तों कि प्रोटॉन की खोज की थी। अब दोस्तों ये प्रश्न थोड़ा डिलीट हो सकता है क्योंकि आपके प्रोटॉन की खोज द्वारा की गई आपके गोल्ड स्टीन द्वारा। किसके द्वारा? गोल्ड स्टीन द्वारा। लेकिन आपके जो अर्नेस्ट रदरफोर्ड दे रखा है यहाँ पर दोस्तों इन्होंने इसका नामकरण किया था। क्या किया था दोस्तों? नामकरण ध्यान में रखिएगा। लेकिन हमारे प्रश्न में तो क्या पूछा है कि प्रोटॉन की खोज किसने की थी? तो खोज तो आपके गोल्ड स्टीन द्वारा की गई थी दोस्तों, लेकिन नामकरण आपके अर्नेस्ट रदरफोर्ड ने किया था। तो ध्यान में रखिएगा दोस्तों, थोड़ा ये प्रश्न आपके डिलीट हो सकता है। अगला है दोस्तों आपके पैंतीसवां प्रश्न की निम्नलिखित में से किस यंत्र के द्वारा हवा में आर्द्रता का मापन किया जाता है? तो ये दोस्तों आपके हवा में आर्द्रता का मापन हाइग्रोमीटर द्वारा, किसके द्वारा दोस्तों? हाइग्रोमीटर द्वारा किया जाता है। ऑप्शन बी इस प्रश्न का सही उत्तर था। अगला है दोस्तों छत्तीसवां प्रश्न की निम्नलिखित में से कौन सा विश्व का सबसे बड़ा उष्णकटिबंधीय वर्षावन है? तो ये दोस्तों आपके अमेजन वर्षावन। कौन सा है दोस्तों? अमेजन वर्षावन। तो सी ऑप्शन था इसका राइट आंसर। अगला है दोस्तों सैंतीसवां प्रश्न की अंतरिक्ष में जाने वाली दुनिया की पहली महिला अंतरिक्ष यात्री कौन थी? तो ये थी दोस्तों आपकी कौन सी अंतरिक्ष में जाने वाली थी? वेलेंटीना टेरेस्कोवा। कौन थी दोस्तों? वेलेंटीना टेरेस्कोवा। तो ए ऑप्शन था आपके इस प्रश्न का सही उत्तर। अब अगला है दोस्तों कि वर्कला बीच भारत के किस राज्य में स्थित है? आसान सा प्रश्न दोस्तों, केरल राज्य में। किस राज्य में? केरल राज्य में। तो बी ऑप्शन था इसका राइट आंसर। अब अगला है दोस्तों आपके उनचालीसवां प्रश्न की निम्नलिखित में से कौन सी समिति भारत के गरीबी के आकलन से संबंधित नहीं है? तो इनमें से दोस्तों संबंधित कौन सी समिति नहीं थी? तो ये थी दोस्तों आपके विजय केलकर समिति। कौन सी? विजय केलकर समिति। तो डी ऑप्शन था इसका राइट आंसर। बाकी वी के अलंग समिति और सुरेश तेंदुलकर समिति और जो रंगराजन समिति, इनका संबंध दोस्तों आपके गरीबी आकलन से संबंधित था, लेकिन विजय केलकर सम, का संबंध दोस्तों आपके गरीबी के आकलन से नहीं था। ये इनका संबंध दोस्तों, इस समिति का संबंध था आपके सार्वजनिक, किससे था दोस्तों? सार्वजनिक और निजी समझौते के मॉडल के अध्ययन करना और मूल्यांकन करने से साथ दोस्तों इसका संबंध। तो डी ऑप्शन इस प्रश्न का सही उत्तर था आपके थर्टी नाइन का। अगला है दोस्तों चालीसवां प्रश्न कि फिलीपींस की मुद्रा क्या है? तो फिलीपींस की मुद्रा दोस्तों क्या है? पैसो। क्या है दोस्तों? पैसो। तो सी ऑप्शन था इसका आपके राइट आंसर चालीसवें प्रश्न का। अब अगला है दोस्तों इकतालीसवां प्रश्न कि एग्रीकल्चर शॉट का संबंध निम्नलिखित में से किस खेल से है? अब तो एग्रीकल्चर शॉट का संबंध है दोस्तों क्रिकेट से। किससे है दोस्तों? क्रिकेट से। तो ए ऑप्शन का था इस प्रश्न का सही उत्तर। अब एग्रीकल्चर शॉट क्या है? तो थोड़ी सी आसान भाषा में समझे तो इसका संबंध दोस्तों आपके थोड़ी सी किसका, ये आपके गेंदबाजी से, क्योंकि जब दोस्तों गेंदबाज गेंद को स्विंग कराने के प्रयास में ज़्यादा दबाव डालता है तो पिच में दोस्तों थोड़ा गड्ढा हो जाता है। क्या होता है दोस्तों? थोड़ा गड्ढा हो जाता है। इस कारण, इस गड्ढे के कारण ही, इस गड्ढे के कारण ही दोस्तों, और खेत में क्या होती है, जुताई होती है, तो ये थोड़ा प्रतीत होता है जुताई के जैसा। इसी कारण जो बल्लेबाज होता है तो फिर बल्लेबाज इसको दोस्तों खेलने का जब प्रयास करता है, तब जब खेलने का ये प्रयास करता है तो स्विंग यानी बल्ले को स्विंग करके इस शॉट को खेलने का प्रयास करता है और ये गड्ढा हो जाता है आपके पिच में। इस कारण आपके इसको एग्रीकल्चर शॉट कहते हैं और इसका संबंध आपके क्रिकेट से था। तो ये ऑप्शन था आपके इस प्रश्न का सही उत्तर। बाकी हेलीकॉप्टर शॉट वगैरह, पुल शॉट, और ये तो दोस्तों आपने क्रिकेट में नाम सुने ही होंगे। तो ये ऑप्शन आपके इस प्रश्न का सही उत्तर था। अब अगला है दोस्तों कि बयालीसवां प्रश्न आपके निम्नलिखित में से कौन सा संवैधानिक संशोधन अधिनियम माल एवं कर सेवा, माल एवं सेवा कर से संबंधित है, यानी जीएसटी से संबंधित है। ये संबंधित कौन सा संशोधन था दोस्तों? तो एक सौ एकवां संशोधन था जो कि 2016 में हुआ था। तो ए ऑप्शन था आपके इस प्रश्न का सही उत्तर। अब अगला प्रश्न है दोस्तों तैंतालीसवां प्रश्न की एवरी वोट काउंट्स किताब द्वारा लिखित है। तो एवरी वोट काउंट्स किताब दो, दोस्तों किसके द्वारा लिखित है? ये है दोस्तों आपके नवीन चावला द्वारा। किसके द्वारा? नवीन चावला द्वारा। तो डी ऑप्शन इसका सही उत्तर था। अगला है दोस्तों कि प्रसिद्ध चित्र लास्ट सपर किसके द्वारा बनाई गई थी? तो दोस्तों लास्ट सपर ये बनाई गई थी दोस्तों आपके लियोनार्डो द विंची द्वारा। किसके द्वारा दोस्तों? लियोनार्डो द विंची द्वारा ये आपके बनाई गई थी। बाकी दोस्तों आपके ये जो एक है मोनालिसा, मोनालिसा भी दोस्तों आपकी जो पेंटिंग है वो भी दोस्तों आपके लियोनार्डो द विंची द्वारा ही बनाई गई थी। तो ए ऑप्शन आपके इस प्रश्न का सही उत्तर था। अगला है दोस्तों आपके पैंतालीसवां प्रश्न की निम्नलिखित में से जीव विज्ञान की कौन सी शाखा पक्षियों से सम, पक्षियों के अध्ययन से संबंधित है? तो दोस्तों ये आपके ऑर्निथोलॉजी, कौन सी है दोस्तों? ऑर्निथोलॉजी है जो पक्षी विज्ञान या पक्षियों के अध्ययन से दोस्तों आपके ये संबंधित है। अब दोस्तों अगर बात करें आपके इचिथियोलॉजी, इचिथियोलॉजी की बात करें तो इसमें दोस्तों मत्स्य विज्ञान यानी मछलियों का आपके अध्ययन किया जाता है। पोमोलॉजी की बात करें दोस्तों तो पोमोलॉजी में फल और इसकी खेती से संबंधित अध्ययन किया जाता है। और आपके दोस्तों जो एंटोमोलॉजी है, एंटोमोलॉजी में आपके दोस्तों जो कीटों का अध्ययन, कीट पतंगे होते हैं, उनका अध्ययन आपके एंटोमोलॉजी में किया जाता है। तो इनके बारे में थोड़ा ध्यान में रखिएगा, पूछा जा सकता है दोस्तों। तो आपके डी ऑप्शन था इस प्रश्न का सही उत्तर। अगला है दोस्तों आपके छियालीसवां प्रश्न के तमिल महाकाव्य मणिमेखलाई के लेखक थे। तो दोस्तों ये इसके लेखक थे आपके सतनार, या फिर दोस्तों नाम तो है आपके इनका चितलाई चतनार। क्या है दोस्तों? चितलाई चतनार, लेकिन यहाँ पे सतनार दे रखा है तो ये भी आपके सही है। चितलाई चतनार है आपके जो मणिमेखलाई है इसके लेखक। तो सी ऑप्शन दोस्तों इसका सही उत्तर था। अगला है सैंतालीसवां प्रश्न के निम्नलिखित में से कौन सी जल संधि भारत और श्रीलंका की पृथक करती है? तो इनमें से आपके कौन से जल संधि है जो दोस्तों भारत और श्रीलंका को पृथक करती है? तो ये आपके पाक जल संधि। कौन सी? पाक जल संधि। तो बी ऑप्शन इसका राइट आंसर था। अगला प्रश्न दोस्तों ये भी दिवसों से संबंधित प्रश्न, और आपको भी दोस्तों शॉर्ट्स के माध्यम से मैं भी बताता हूँ कि दिवसों से संबंधित दोस्तों एक ना एक प्रश्न हर परीक्षा में पूछा ही जाता है। तो ये पूछा है कि विश्व तंबाकू निषेध दिवस कब मनाया जाता है? तो ये माना जाता है दोस्तों आपके इकतीस मई को। कब दोस्तों? इकतीस मई को, ध्यान रखिएगा, इकतीस मई को आपके विश्व तंबाकू निषेध दिवस मनाया जाता है। ए ऑप्शन आपके इसका राइट आंसर था। अगला है दोस्तों उनपचास परसेंट की लोकसभा में अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजातियों के लिए कितनी सीटें आरक्षित है? तो दोस्तों लोकसभा में आपके कितनी सीटें आरक्षित है? ये दोस्तों चौरासी और सैंतालीस, यानी अनुसूचित जनजाति, सॉरी अनुसूचित जाति के लिए तो है आपके चौरासी सीटें और अनुसूचित जनजाति के लिए आपके दोस्तों सैंतालीस सीटें आरक्षित है। तो बी ऑप्शन आपके इसका राइट आंसर था। अगला दोस्तों पचासवां प्रश्न है कि अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? ये दोस्तों आपकी वॉशिंगटन डीसी में। कहाँ पर दोस्तों? वॉशिंगटन डीसी में। डी ऑप्शन इसका राइट आंसर था। अगला है कि हाड़ी रानी की बावड़ी स्थित है, तो हाड़ी रानी की बावड़ी आपके टोडा रायसिंह में स्थित है। कहाँ पर है दोस्तों? आपके टोडा रायसिंह। ए ऑप्शन इसका राइट आंसर था। अब अगला प्रश्न है दोस्तों आपके ये बावन प्रश्न की केंद्रीय शुष्क बागवानी संस्थान कहाँ स्थित है? तो दोस्तों केंद्रीय शुष्क बागवानी संस्थान ये स्थित है दोस्तों आपके बीकानेर जिले में। कौन से जिले में? बीकानेर जिले में। अगला है दोस्तों तिरपन प्रश्न की राजस्थान के किस क्षेत्र में सर्वाधिक मक्का उत्पादन होता है? तो दोस्तों ये आपके राजस्थान के किस क्षेत्र में होता है?
तो ये होता है दोस्तों आपके मेवाड़ क्षेत्र में। किस क्षेत्र में दोस्तों? मेवाड़ क्षेत्र में। ए ऑप्शन इसका राइट आंसर था। अगला है दोस्तों चौपन प्रश्न कि आपके कृषि अनुसंधान केंद्र बांसवाड़ा की ओर से विकसित संकुल किस्म माही कंचन की किस फसल से संबंधित है? तो माही कंचन कंचन का संबंध दोस्तों आपके किस फसल से है? तो ये दोस्तों आपके मक्का से। किस फसल से दोस्तों? मक्का से। तो बी इसका राइट आंसर था। अगला दोस्तों यहाँ आपके पचपन प्रश्न की दुग्ध उत्पादन हेतु गाय की प्रसिद्ध किस्म है। तो दोस्तों दुग्ध उत्पादन हेतु गाय की कौन सी किस्म है जो प्रसिद्ध है? तो ये है दोस्तों आपकी गिर और राठी। कौन सी? गिर और राठी। ये इसका राइट आंसर था। अगला दोस्तों है आपके छप्पनवा प्रश्न की राजस्थान के थार मरुस्थल की परंपरागत जल संग्रहण तकनीक है। तो ये दोस्तों आपके खड़ीन। क्या है दोस्तों? खड़ीन। आसान सा प्रश्न दोस्तों, बी ऑप्शन इसका राइट आंसर था। अगला है दोस्तों आपके सत्तावनवा प्रश्न कि राजस्थान के कौन से जिले नर्मदा परियोजना के अंतर्गत शामिल किए गए हैं? तो ये जिले दोस्तों आपके कौन से? जालोर और बाड़मेर। तो सी इसका राइट आंसर था। अगला है दोस्तों आपके अट्ठावन प्रश्न की सही परियोजना का संबंध है। तो सही परियोजना का संबंध है दोस्तों आपके जवाई बांध से। किससे दोस्तों? जवाई बांध से। ए इसका राइट आंसर था। अगला है दोस्तों आपके कौन सा उनसठवां प्रश्न कि निम्नलिखित में से कौन सा युग सुमेलित नहीं है? तो उनमें से दोस्तों जो आपके करणी सिंह है, इससे लाभान्वित होने वाला जिला दोस्तों हनुमानगढ़ नहीं है। इससे दोस्तों आपके बीकानेर, कौन सा दोस्तों? बीकानेर और आपके ये एक होता है जोधपुर। कौन सा? बीकानेर और जोधपुर जिले दोस्तों लाभान्वित होते हैं, ना कि हनुमानगढ़। तो डी ऑप्शन इसका राइट आंसर था। अब अगला है दोस्तों साठवां प्रश्न की रोहिली खाने किस खनिज से संबंधित है? तो रोहिला खानों का संबंध है दोस्तों आपकी यूरेनियम से। किससे? यूरेनियम से। बी इसका राइट आंसर था। अगला है दोस्तों इकसठवां प्रश्न की राजस्थान राज्य का अक्षांश विस्तार कितना है? तो अक्षांश विस्तार की बात करें तो तेईस डिग्री तीन मिनट उत्तरी अक्षांश से तीस डिग्री बारह मिनट उत्तरी अक्षांश। बी ऑप्शन इसका राइट आंसर था। कौन सा? B option. अगला है दोस्तों कि राजस्थान के कौन से प्रदेश में एंटीसोल समूह की मृदा पाई जाती है? तो दोस्तों ये राजस्थान के कौन से क्षेत्र में पाई जाती है? ये आपके पाई जाती है दोस्तों कौन से? पश्चिमी क्षेत्र में। तो बी ऑप्शन इसका राइट आंसर था। अब अगला प्रश्न है दोस्तों आपके गोडवाड प्रदेश किस बेसिन को कहते हैं? तो दोस्तों गोडवाड प्रदेश किस बेसिन को कहते हैं? लूनी बेसिन को। किस बेसिन को? लूनी बेसिन को। बी इसका राइट आंसर था। अगला है कि मरुस्थलीय क्षेत्र में मिट्टी के अपरदन को रोकने के लिए क्या किए जाना चाहिए? तो मरुस्थलीय क्षेत्र में मिट्टी के अपरदन को रोकने के लिए दोस्तों क्या वृक्षों की पट्टी लगाना चाहिए? बी ऑप्शन इसका राइट आंसर था। क्या वृक्षों की पट्टी लगाना चाहिए? तो अगला है दोस्तों आपके पैंसठ परसेंट की रामगढ़ विस्तारी अभ्यारण्य के किस स्वरूप में अधिसूचित किया गया? तो ये दोस्तों आपके बाघ संरक्षित क्षेत्र। क्या है दोस्तों? बाघ संरक्षित तो सी ऑप्शन था इसका राइट आंसर। और ये चौथी बाघ परियोजना है दोस्तों आपके राजस्थान की। और दोस्तों बाघ परियोजना के बारे में बात करें तो आपके राजस्थान में तीन बाघ परियोजना थी पहले, अब ये चौथी हो गई आपके रामगढ़ विस्तारित, जो कि आपके बूंदी में। कौन से जिले में दोस्तों? बूंदी में। पहली थी दोस्तों आपके रणथंभौर। कौन सी थी? रणथंभौर। रणथंभौर सवाई माधोपुर में। कहाँ पर है दोस्तों? सवाई माधोपुर में। दूसरी की बात करें तो सरिस्का। कौन सी दोस्तों? सरिस्का। सरिस्का है दोस्तों आपके अलवर में। कहाँ पर है? अलवर में। और मुकुंदरा हिल्स तीसरी थी आपके मुकुंदरा हिल्स। मुकुंदरा हिल्स की बात करें तो ये आपके दोस्तों कोटा में, और ये आपके रामगढ़ विस्तारी बन गई है चौथी, ये आपकी बूंदी जिले में। किस जिले में दोस्तों? बूंदी जिले में। और ये क्या एक बाघ संरक्षित है। तो सी पर सी ऑप्शन था इसका सही आंसर। अब अगला है दोस्तों आपके सिक्सटी सिक्सवा प्रश्न की राजस्थान के किस भाग में वालरा कृषि की जाती है? तो राजस्थान के ये दोस्तों किस भाग में की जाती है वालरा कृषि? दक्षिणी भाग में। कौन से भाग में दोस्तों? दक्षिणी भाग में। बी ऑप्शन इसका राइट आंसर था। अगला है दोस्तों कि वह वृक्ष जिसके जिससे कत्था बनाया जाता है, कत्था दोस्तों खेर से बनाया जाए, खेर के वृक्ष से दोस्तों कत्था निकाला जाता है। तो बी ऑप्शन इसका राइट आंसर था। अब अगला है कि राजस्थान सरकार के वन विभाग द्वारा जारी जिला एवं शुभंकर त्रुटिपूर्ण युग्म की पहचान कीजिए। तो दोस्तों इनके बात करें तो जो अलवर का जो शुभंकर है ये बाघ नहीं है। अलवर का शुभंकर दोस्तों क्या बाघ नहीं है, सांभर है। क्या है दोस्तों? सांभर। और तो बाघ किसका है? तो बाघ है दोस्तों हमारे सवाई माधोपुर का। किसका है दोस्तों? सवाई माधोपुर का। ध्यान में रखिएगा, बाघ शुभंकर पूछे तो किसका है? सवाई माधोपुर का। बाकी भरतपुर का आपके सारस क्रेन है, और भीलवाड़ा का मोर है, और चूरू का दोस्तों कृष्ण मृग या फिर काला हिरण, ये दोस्तों सभी है। तो ए ऑप्शन इसका सही उत्तर था आपकी। अब अगला प्रश्न दोस्तों आपके सिक्सटी नाइनवा प्रश्न है कि कुंभलगढ़ एवं गोगुंदा के बीच विस्तृत पठार किस नाम से जाना जाता है? तो कुंभलगढ़ एवं गोगुंदा के बीच जो विस्तृत पठार है ये दोस्तों आपके किस नाम से जाना जाता है? तो ये जाना जाता है आपके दोस्तों बोराट के पठार से। कौन से? बोराट के पठार थे। तो सी ऑप्शन इसका राइट आंसर था। अब चलते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। अगला है दोस्तों आपके सत्रहवां प्रश्न की कौन सी श्रेणी प्रशासनिक दृष्टि से राजस्थान के वनों की श्रेणी नहीं है? तो दोस्तों आपके इनमें से जो सुरक्षित या फिर दोस्तों जिसे रक्षित वन भी कह सकते हैं ये तो है दोस्तों, और आरक्षित वन भी है दोस्तों, और वर्गीकृत नहीं है, ध्यान रखिएगा वर्गीकृत नहीं है, अवर्गीकृत भी है। तो सी ऑप्शन इसका राइट आंसर था। और थोड़ी सी जानकारी और चर्चा करें तो जो आपकी वन रिपोर्ट थी 2021 की, उनमें दोस्तों जो आपके सुरक्षित वन है ये आपके छप्पन दशमलव चार नौ प्रतिशत है, और जो आरक्षित वन है ये आपके सैंतीस दशमलव जीरो पाँच प्रतिशत है, और अवर्गीकृत जो वन है जो सबसे कम है आपके छः दशमलव चार छः प्रतिशत है।
तो ध्यान में रखिएगा दोस्तों, पूछा जा सकता है इनसे सम्मिलित से करने के संबंधित, यानी जो सुरक्षित या फिर जो रक्षित वन है ये है दोस्तों आपके छप्पन दशमलव चार नौ प्रतिशत, और जो ये आरक्षित वन है ये सैंतीस दशमलव जीरो पाँच प्रतिशत, जो अवर्गीकृत वन है ये आपके छः दशमलव चार छः प्रतिशत। इनमें से दोस्तों वर्गीकृत वन आपके दोस्तों श्रेणी में नहीं आता। तो सी ऑप्शन आपके इसका राइट आंसर था। अगला है कि इकहत्तरवां प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सी नदी कामधेनु नदी के नाम से जानी जाती है? तो ये जानी जाती है दोस्तों आपके चंबल नदी। कौन सी? चंबल नदी भी इसका राइट आंसर था। अगला एक बहत्तरवां प्रश्न की लाल व पीली मिट्टी वाला जिलों का युग्म है। तो इनमें से दोस्तों जो लाल व पीली मिट्टी वाला जिलों का युग्म कौन सा है? ये है दोस्तों आपके सवाई माधोपुर और राजसमंद। तो डी इसका राइट आंसर है। अगला है तिहत्तरवां प्रश्न की इंदिरा गांधी फीडर राजस्थान फीडर की लंबाई है। तो दोस्तों राजस्थान फीडर की लंबाई है दोस्तों आपके 204 किलोमीटर। कितनी है दोस्तों? 204 किलोमीटर। और कुल लंबाई की बात करें तो ये आपके है छः सौ उनपचास। कितनी है दोस्तों कुल लंबाई? अगर पूछे कि इंदिरा गांधी नहर की पुल कुल लंबाई कितनी है तो ये आपके छः सौ उनपचास। और राजस्थान फीडर पूछा है हमें तो इसका सही उत्तर तो है आपके ए ऑप्शन 204 किलोमीटर। और मुख्य नहर की लंबाई पूछी हमें तो मुख्य नहर की लंबाई थी आपके दोस्तों 445 किलोमीटर। ध्यान रखिएगा, मुख्य नहर के बारे में कभी पूछा जा सकता है अगर, तो आपके 445 किलोमीटर आपके मुख्य नहर की लंबाई। कुल नहर है आपके छः सौ उनपचास, जो बची आपके जो फीडर नहर राजस्थान फीडर नहर ये आपके 204 किलोमीटर है। अगला है दोस्तों चौहत्तरवां प्रश्न कि स्वर्णवाई नगर किस नगर का ऐतिहासिक नाम था? तो सिरोही का था दोस्तों, बी ऑप्शन इसका राइट आंसर था। अगला है दोस्तों आपके, सॉरी माफी चाहूंगा थोड़ा, तो ये आपके पिचहत्तरवां प्रश्न है दोस्तों कि राजस्थान के निम्नलिखित जिलों को पूर्व से पश्चिम की ओर सही क्रम में व्यवस्थित करें। तो इसके लिए आपको नक्शे का नॉलेज होना आवश्यक है दोस्तों। तो ये आपके राजस्थान का मैप थोड़ा, और सबसे पहले बात करें बूंदी जिले की, तो बूंदी जिला पर यहाँ, यहाँ पर आता है दोस्तों बूंदी जिला, यानी ए यहाँ पर लिख दूं मैं। और इसके बाद अजमेर की, तो राजस्थान का ये हृदय कहते हैं इसको, तो बी इसको यहाँ पर लिख दूँ थोड़ा बी को। और इसके बाद दोस्तों पाली, ये पाली यहाँ पर आता है दोस्तों आपके लगभग, तो सी आपके यहाँ पर लिख दूँ। और बाड़मेर आपके यहाँ पर डी। तो हमें क्या पूछा है कि पूर्व से पश्चिम, तो पूर्व दिशा ये हो गई और पश्चिम दिशा ये हो गई, तो ए बी सी डी, तो ए बी सी डी है आपके ए ऑप्शन में, तो ए ऑप्शन था इस प्रश्न का सही उत्तर। अगला दोस्तों आपके चौहत्तरवां प्रश्न है कि किस मंदिर को खंभों का अजायब घर भी कहा जाता है? तो ये कहा जाता है आपके जैन मंदिर जो कि है रणकपुर में। कौन सा मंदिर दोस्तों? जैन मंदिर रणकपुर को कहा जाता है आपके खंभों का अजायब घर।
तो सी ऑप्शन था इसका राइट आंसर। अगला सतहत्तरवां प्रश्न है दोस्तों, जैसलमेर का किला को कहते हैं सोनारगढ़। कौन क्या कहते हैं दोस्तों? सोनारगढ़। सी ऑप्शन इसका राइट आंसर था। अगला है दोस्तों आपके अठहत्तरवां प्रश्न की पारंपरिक कलाकार मांगीलाल मिस्त्री किस क्षेत्र में प्रसिद्ध है? तो दोस्तों पारंपरिक कलाकार है जो ये आपके कावड़ क्षेत्र में, कौन से कावड़ क्षेत्र में? ए ऑप्शन इसका राइट आंसर था। अगला है दोस्तों आपके सेवेंटी नाइन प्रश्न की राजस्थान के लोकप्रिय पर्यटन स्थल सहेलियों की बाड़ी का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया? तो ये दोस्तों करवाया गया आपकी महाराजा संग्राम सिंह द्वारा। और सहेलियों की बाड़ी पूछे कहाँ पर है? उदयपुर में। कहाँ पर है दोस्तों? उदयपुर में। तो डी ऑप्शन इसका राइट आंसर था। अगला है दोस्तों अस्सीवा प्रश्न की मत्स्य संघ के प्रशासन चलाने के लिए गठित मंत्रिमंडल निम्न में से कौन शामिल नहीं था? तो इनमें से आपके मास्टर भोलानाथ शामिल थे, चिरंजीलाल शर्मा शामिल थे, डॉक्टर मंगल सिंह शामिल थे, लेकिन रमेश कुमार दोस्तों आपके शामिल नहीं थे। तो डी ऑप्शन इसका राइट आंसर था। अगला प्रश्न है दोस्तों आपके इक्यासीवा प्रश्न की उदयपुर में राजस्थान महिला परिषद की स्थापना संस्थापक कौन है? तो दोस्तों इसकी संस्थापक कौन है राजस्थान में महिला परिषद की? तो ये आपके दोस्तों है शांता त्रिवेदी। कौन है दोस्तों? शांता त्रिवेदी। और इन्होंने इसकी स्थापना दोस्तों यानी महिला परिषद की स्थापना राजस्थान में उन्नीस सौ सैंतालीस में की थी। कब की थी? उन्नीस सौ सैंतालीस में। ध्यान रखिएगा इनका संबंध आपके नागपुर महाराष्ट्र से है। इनका जन्म दोस्तों अगर पूछे तो नागपुर महाराष्ट्र से शांता त्रिवेदी जी का जन्म। तो ए ऑप्शन इसका राइट आंसर था। और इन्होंने कब की थी आपके राजस्थान में महिला परिषद की स्थापना? उन्नीस सौ सैंतालीस में। अगला है बयालीसवां प्रश्न दोस्तों, बयासीवां प्रश्न सॉरी, कि वीर विनोद का लेखक कौन है? तो वीर विनोद के लेखक है दोस्तों आपके कविराज श्यामलदास ददवाड़िया। कौन है दोस्तों? कविराज श्यामलदास ददवाड़िया। सी ऑप्शन इसका राइट आंसर था। अगला है आपके घटियाल प्राकृत अभिलेख किस प्रतिहार शासक से संबंधित है? तो ये है दोस्तों कुक्कुका से, यानी कुक्कुका ने दोस्तों इसकी आपके स्थापना की थी। और इसकी बात करें दोस्तों थोड़ी व्याख्या की तो इस आपके जो अभिलेख है इसमें आपके हरीश चंद्र से लेकर किससे, हरीश चंद्र से लेकर हरीश चंद्र से कुक्कुका तक दोस्तों आपकी वंशावली मिलती है इस आपके अभिलेख में। और ये आपके संस्कृत भाषा में, भाषा इसकी पूछे तो किस भाषा में दोस्तों? संस्कृत भाषा में। तो डी ऑप्शन आपके इसका राइट आंसर था एटी थ्री प्रश्न का। अगला आसान प्रश्न दोस्तों की पिछवाई किस चित्रकला शैली से संबंधित है? तो नाथ द्वारा से। बी ऑप्शन इसका राइट आंसर था। अगला है दोस्तों आपके पिछले प्रश्न की ऐतिहासिक दृष्टि से अहिरवाटी और किस नाम से भी जानी जाती है? तो अहिरवाटी दोस्तों आपकी राठी, इनमें से दोस्तों जो अहिरवाटी है ये राठी नाम से भी जानी जाती है। और इनमें से दोस्तों थोड़ा हीरवाल भी हो सकता है, क्योंकि अहीरवाटी को आपकी हीरवाटी भी कहते हैं। क्या हीर वाटी भी कहते हैं? तो ये भी थोड़ा आपके सवाल दोस्तों स्टार लगा लीजिएगा थोड़ा इसमें भी। और हीरवाल भी दोस्तों इसे कहते हैं और हीरवाली भी कहते हैं। तो जी हाँ दोस्तों, इसकी आपके दो ऑप्शन, ये सी वाला और डी वाला, ये दोनों दोस्तों हो सकते हैं। तो थोड़ा सवाल डिलीट भी हो सकता है ये आपके पिचासीवा प्रश्न, ध्यान रखिएगा पिचासी में थोड़ा। तो अगला है दोस्तों आपके छियासीवा प्रश्न कि मोतीलाल तेजावत ने भीलों का आंदोलन कहाँ से शुरू किया? तो दोस्तों मोतीलाल तेजावत ने भीलों का आंदोलन कहाँ से शुरू किया? तो ये शुरू किया दोस्तों आपके झाड़ोल से। और झाड़ोल कहाँ पर है? झाड़ोल दोस्तों उदयपुर में, ध्यान रखिएगा उदयपुर में झाड़ोल एक तहसील है, उदयपुर की तहसील। यहीं से इन्होंने आपके भीलों का आंदोलन शुरू किया था मोतीलाल तेजावत ने। और भीलों का मसीहा भी दोस्तों इन्हें कहते हैं मोतीलाल तेजावत को, ध्यान में रखिएगा थोड़ा। तो बी ऑप्शन था इस प्रश्न का राइट आंसर। अगला है दोस्तों सत्यासीवां प्रश्न की पथिक ने किस समाचार पत्र के माध्यम से बिजोला कृषक आंदोलन को विख्यात कर दिया? तो ये क्या था दोस्तों आपके प्रताप समाचार पत्र के माध्यम से। तो ए ऑप्शन इसका राइट आंसर था। अगला है दोस्तों आपके कि राव गांगा की मृत्यु के उपरांत 5 जून 1931 ईस्वी में मारवाड़ का शासक बना। तो ये बने दोस्तों आपके मालदेव। और मालदेव को दोस्तों मारवाड़ का पितृहंता शासक भी कहते हैं। मालदेव ने दोस्तों अपने पिता राव गंगा की हत्या कर दोस्तों ये आपके शासक बने, मारवाड़ के शासक। इन्होंने अपने पिता की हत्या कर दी थी और पितृहंता शासक भी कहते हैं दोस्तों मालदेव को, ध्यान में रखिएगा। तो इस प्रश्न का आपके दोस्तों सही उत्तर था ऑप्शन नंबर डी। अब अगला प्रश्न है दोस्तों आपके 89वां प्रश्न कि डूंगरपुर राज्य में गुहिल राजवंश के संस्थापक कौन है? तो ये थे दोस्तों आपके सामंत सिंह, सी ऑप्शन इसका राइट आंसर था। अगला है कि परमवीर चक्र, परमवीर चक्र से सम्मानित होने वाले प्रथम, प्रथम पूछा है राजस्थानी कौन थे? तो ये थे दोस्तों आपके पीरू सिंह। कौन थे दोस्तों? पीरू सिंह। और पीरू सिंह की बात करें तो इनका संबंध दोस्तों झुंझुनू जिले से। किस जिले से? झुंझुनू जिले से। तो बी ऑप्शन इसका आपके राइट आंसर था। अगला है दोस्तों आपके इक्यानवेवा प्रश्न कि अठारह सौ सत्तावन में अवा ठाकुर के विद्रोह के समय जोधपुर के महाराजा थे आपके तखत सिंह। कौन थे दोस्तों? तखत सिंह। सी ऑप्शन इसका राइट आंसर था। अगला था दोस्तों आपके बानवे प्रश्न के तीन सौ ईसा पूर्व तक के काल में राजस्थान में चैत्रगृह कहाँ मिले? तो दोस्तों ये मिले आपके बैराट में। कहाँ पर मिले दोस्तों? बैराट में। और बैराट है दोस्तों आपके जयपुर जिले में, जिसे विराट नगर भी दोस्तों कहते हैं, और जयपुर जिले में है ये। और ये बाणगंगा नदी के किनारे, कौन सी नदी के किनारे दोस्तों? बाणगंगा नदी के किनारे। और इसका उत्खनन किया था आपके दोस्तों दयाराम साहनी ने। दयाराम साहनी ने दोस्तों इसका उत्खनन किया था बैराट सभ्यता का। ध्यान में रखिएगा, पूछा जा सकता है इनके बारे में भी थोड़ा।
तो अगला प्रश्न है दोस्तों हमारे तिरानवे प्रश्न निम्नलिखित संतों में कौन सा मेवात से संबंधित है? तो ये आपके लाल दास है जो मेवात क्षेत्र से संबंधित है। सी ऑप्शन इसका राइट आंसर था। कामड़िया पंथ के संस्थापक। अगला चौरानवे प्रश्न दोस्तों कामड़िया संस्थापक थे दोस्तों आपके रामदेव जी, तो सी ऑप्शन इसका राइट आंसर था। अगला पंचानवे प्रश्न दोस्तों कि सूर्यमल मिश्रण की रचनाओं में राजस्थान की कौन सी बोली प्रयुक्त हुई है? तो दोस्तों सूर्यमल मिश्रण की रचना में आपके हाड़ौती बोली, कौन सी हाड़ौती बोली हुई है? और क्योंकि बूंदी जिले से दोस्तों इनका संबंध था, किस जिले से? बूंदी जिले से। तो बूंदी में आपके लगभग हाड़ौती जो क्षेत्र में आता है बूंदी जिला, और कोटा, झालावाड़, बारह बूंदी ये सभी जो है हाड़ौती क्षेत्र कहलाते हैं। तो सी ऑप्शन इसका राइट आंसर था। अगला है दोस्तों आपके छियानवे प्रश्न की राजस्थान का कौन सा मेला आदिवासियों का कुंभ कहलाता है? आसान सा प्रश्न दोस्तों, बेणेश्वर मेला, सोम, माही और दोस्तों जाखम, सोम, माही और जाखम के दोस्तों जहाँ पर ये नदियाँ मिलती है इसके संगम पर दोस्तों आपके बेणेश्वर मेला माघ पूर्णिमा को, माघ पूर्णिमा को दोस्तों आयोजित होता है। तो डी ऑप्शन इसका राइट आंसर था। अगला है दोस्तों आपके सैंतानवे प्रश्न के शेरशाह सूरी के आक्रमण के समय मारवाड़ का शासक कौन था? तो शेरशाह सूरी के आक्रमण के समय मारवाड़ के शासक थे दोस्तों आपके मालदेव। और इनके मध्य आपके गिरी सुमेल का जो युद्ध है, कौन सा युद्ध? गिरी सुमेल का युद्ध हुआ था। और इनको इसके पहले हम चर्चा कर चुके हैं कि राव मालदेव को आपके पितृहंता शासक भी कहते हैं दोस्तों, और मारवाड़ के पितृहंता भी पूछे तो ये आपके राव मालदेव। तो सी ऑप्शन इसका राइट आंसर था। अगला अंठानवे प्रश्न है दोस्तों कि बीकानेर के अनूप सिंह को औरंगजेब के ने कौन सी उपाधि से सम्मानित किया था? तो अनूप सिंह को दोस्तों औरंगजेब ने माही मरातव, कौन सा दोस्तों? माही मरातव की उपाधि से सम्मानित किया था। तो ये ऑप्शन इसका राइट आंसर था। अगला है निन्यानवे प्रश्न कि किस नदी के तट पर गिलुंड सभ्यता स्थल स्थित है? तो ये है दोस्तों आपके बनास नदी के तट पर। कौन सी नदी दोस्तों? बनास नदी के तट पर आपकी गिलुंड सभ्यता स्थित है। और ये गिलुंड सभ्यता दोस्तों राजसमंद में, ध्यान रखिएगा थोड़ा, राजसमंद। तो आपके सी ऑप्शन इसका राइट आंसर था। अगला है दोस्तों आपके अंतिम प्रश्न सौवा प्रश्न की गणेश्वर सभ्यता का उत्खनन किसके निर्देशन में हुआ? तो ये हुआ दोस्तों आपके डॉक्टर आर सी अग्रवाल के निर्देशन में। और ये आपके है दोस्तों कांतली नदी के किनारे, कांतली नदी के किनारे दोस्तों ये स्थित है आपके गणेश्वर सभ्यता। डी ऑप्शन था इस प्रश्न का सही उत्तर। आर सी की जगह दोस्तों अगर आपको रमेश चंद्र, रमेश चंद्र भी दिखे तो दोस्तों थोड़ा कंफ्यूज मत होइएगा। तो डी ऑप्शन आपके इस प्रश्न का राइट आंसर था। तो धन्यवाद दोस्तों, ये थे आपके सौ प्रश्न सामान्य ज्ञान के, जो कि आपके Lab assistant का फर्स्ट पेपर हुआ था उनतीस जून को, उससे के दोस्तों ये प्रश्न थे। और दोस्तों जिन्होंने भी ये पेपर दिया वो भी अपने आंसर चेक कीजिएगा, और जिन्होंने दोस्तों science से पेपर नहीं दिया उनके लिए भी दोस्तों ये महत्वपूर्ण वीडियो साबित होगा आगे होने वाली परीक्षाओं की दृष्टि से देखें तो राजस्थान की परीक्षाओं में।
उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ और इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं हमारे नए वीडियो में कुछ ऐसे ही नए महत्वपूर्ण प्रश्नों के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।